सद्गुरू, इस देश के सभी वरिष्ट रिदे रोग विशेशग्यों, सर्जुनों और सभी अच्छे डॉक्टरों की मेहनत के कारण दिल की बिमारियों के इलाज के बारे में लोगों में बहुत आत्म विश्वास आ गया है सद्गुरू, ये बहुत दिल्चस्प है जब 25 साल पहले मैंने अपना करियर शुरू किया था 25 साल पहले मैंने इंग्लेन छोड़ा और कलकत्ता में काम करना शुरू किया तब अगर मैं किसी मरीज से कहता कि उसे ओपरेशन की जरूरत है तो उसे ओपरेशन के लिए मनाने में एक घंटे से जादा समय लगता था मगर आज मेरे सामने दूसरी समस्या आती है वो लाइन लगा कर खड़े हैं सद्गुरू आज जब सारी रिपोर्ट्स देखने के बाद मैं किसी मरीज से कहता हूँ कि आपको ऑपरेशन की जरुवत नहीं है तो मुझे एक घंटे से जादा उसे ये समझाने में लगता है कि उसे ऑपरेशन की जरुवत क्यों नहीं है हर कोई दिल का ऑपरेशन कराना चाहता है सद्गुरू ये रोमेंटिक कारणों से है या हम कैसे हम लोगों को कैसे समझाएं कि दिल को दुरुस्त करना ऐसा नहीं है कि अगर आपके घर में कुछ गरबढ होती है तो आप प्लमबर बुलाते हैं तो उसे ठीक कर देता है या अगर आपकी कार में कुछ खराब है तो आप उसके पार्ट्स बदल देते हैं ये एक अलग चीज है ये बिलकुल हम कोई जादुगर नहीं है या भगवान नहीं है और प्रकृती सबसे बहतर हीलर है और दिल की सरजरी सिर्फ पचास साल पुरानी चीज है लोग सदियों से जी रहे हैं उन्हें पता चल गया है कि ये एक बिकार का पाठ है ये हम सभी के लिए एक बड़ी दूविधा है सद्गुरू आज लोग चाहते हैं कि उनके शरीर के साथ हर समय कोई छेड़ छाड़ होती रहे हाँ अगर दिल नहीं तो कई दूसरे हिस्सों में हाँ जैसा मैंने कहा शायद अगले पचास सालों में पचास प्रतिशत आबादी ऐसी सरजरियों से गुजरेगी यह सेहत नहीं है यह medical industry है लेकिन सेहत नहीं एल्थ केर सिस्टम्स नहीं हॉस्पिटल्स नहीं अधिक doctors नहीं बलकि एक सेहत की संस्कृति को विक्सित करना होगा अभी दुनिया अमेरिका की हर चीज़ की नकल करती है वो बुरा खाना खाते हैं बुरा जीते हैं और उनका तीन खरब डॉलर का health care बिल है यह उस देश को डुबा रहा है यह health care पूरे देश को डुबा रही है हम भी यह सब करना चाहते हैं हम वैसे कपड़े पहनना चाते हैं, वैसा खाना चाते हैं, वैसे जीना चाते हैं, और उसी तरह बीमार होना चाते हैं, लेकिन हमारा देश निश्चत रूप से आपके उपर तीन खरब डॉलर खर्च नहीं कर सकता, हम आपको मरने देंगे. हम हर किसी के पास जाकर सवा अरब लोगों की सरजरी नहीं करवाने वाले निकट भविश्व में ऐसा नहीं होने वाला और अगर ऐसा नहीं हुआ तो मुसीबत और हुआ तो उससे भी बड़ी मुसीबत लोग खुशाली में जीना नहीं जानते ये एक मुसीबत है मैं तो कहूंगा कि इस धर्ती पर 70 फी सदी बीमारियां सिर्फ रहने, खाने और वातावरन की सही समझ से ठीक की जा सकती है 70 फी सदी बीमारियां ठीक हो जाएंगी अब 12 से 15 साल में इसे कर सकते हैं अगर एक मजबूत प्रयास किया जाए लोगों के द्वारा, नीतियों के द्वारा हर संबंधित व्यक्ति द्वारा खास तोर पर अस्पताल बहुत कुछ कर सकते हैं क्योंकि लोग जब बीमार होते हैं तब वो सुनते हैं वरना वो नहीं सुनते जब वो अच्छे होते हैं वो नहीं सुनते जब वो बीमार होते हैं तो वो सुनते हैं जब वो बीमार होते हैं तो उनके दो से ज्यादा कान उगाते हैं यही उन्हें बताने का समय है कि बहतर तरीके से जीवन कैसे जीएं ये चीजें हमारे लिए नई नहीं है ये चीजें हमारी संस्कृती में रची बसी है मगर हम किसी ऐसी चीज के लिए उसे छोड़ रहे हैं जो हमें मुसीबत में डालेगी किसी चीज को तुरंट ठीक करने के लिए मेडिकल उपचार की जरूरत पड़ती है और ये सबसे एहम है इसमें कोई संदेह नहीं है मगर लंबे समय तक सेहत आज के मेडिकल साइंस की वज़े से नहीं मिलेगी किसी समाज या देश या धर्ती को लंबी सेहत इस तरह नहीं मिलेगी हमें सेहत की संस्कृति लानी होगी जीने का तरीका क्या है, खाने का तरीका क्या है अपने शरीर को कैसे रखें, मन को कैसे रखें, सासों को कैसे रखें आसपास के वातवरन को कैसे रखें अगर ये संस्कृति बचपन से हमारे अंदर नहीं लाई गई मैं तो कहूंगा कि इसे स्कूल के करुकुलम में ही शामिल कर देना चाहिए सेहतमन जीवन शैली क्योंकि अगर आप स्वस्थ लोग नहीं बनाएंगे तो आपके पास शिक्षित और बीमार लोग होंगे इससे आप देश या दुनिया बनाएंगे बीमार लोगों के साथ आप महान राष्टर नहीं बना सकते सिर्फ बीमार राष्टरी बना सकते हैं और दुनिया भर में ऐसा ही हो रहा है बड़े बड़े देश, बहुत सारी बीमारियों को जेल रहे हैं सबसे संपन्देश, जिनकी कोई पोशन्ड संबंदी समस्या नहीं है भारत के आधी समस्या पोश्टिक ता की है वो बच्पन से ही ठीक से नहीं खाते संपन्देश जो पोशन्ड में चुनाव कर सकते हैं उनकी स्वास्थ समस्याओं को देखिए ऐसा होना ही नहीं चाहिए जब वो पोशन में चुनाफ कर सकते हैं मैं तो कहूंगा कि 80 प्रतिशत लोगों को मरने तक स्वास्त की कोई समस्या नहीं होनी चाहिए सिर्फ 20-25 प्रतिशत लोगों को कुछ समस्या होगी नजदीकी के कारण इंफेक्शन वगरा होंगे ये अलग चीज़े हैं मगर ये लोग अपनी मदद खुद करते हैं लोग अपने शरीर में विमारियां पैदा करने के लिए अपनी मदद खुद करते हैं इसे 100% ठीक किया जा सकता है अगर हम सेहत की एक संस्कृति विक्सित करें इसे संभाव बनाने के लिए न सिर्फ मेडिकल पेशे के लोगों को बलकि दूसरे क्षेत्रों के लोगों को भी मिलकर काम करना होगा अभी इस तरह का कोई बड़ा तालमेल नहीं दिख रहा यहां वहाँ छोटी मोटी कोशिस हैं हो रही है मगर वो काफी नहीं है यह अच्छा है लेकिन काफी नहीं है